Hello and welcome to VUSport match preview. PSL का ये first eliminator Islamabad United versus Peshawar Zalmi. Islamabad first head to head game जीता है, Peshawar ने दूसरा हेड टू हेड गेम जीता है। नेक टू नेक रहा है अभी तक कंपटीशन दोनों के बीच में, और इस गेम का जो विनर होगा वो क्वालिफायर की लूजिंग टीम के साथ सेकंड एलिमिनेटर खेलेगा। This preview is powered by Vision11, link मिलेगा ऐप का आपको डिस्क्रिप्शन में।
Baby, I'll always care for you.
Umran.
अब जिसने भी Vision11 पे टीम बनाई है, असली केयर तो वही करेंगे। Download Vision11। इस खेल में वित्तीय जोखिम तत्व हैं और इसकी आदत पड़ सकती है। कृपया जिम्मेदारी से अपने जोखिम पर खेलें।
बात कर लेते हैं टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की, तो 20 गेम्स खेले हैं दोनों टीम्स ने। 10 इस्लामाबाद जीती है, Peshawar भी 10 जीती है। वेन्यू की तरफ चलते हैं, गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में है मैच। लास्ट 10 गेम्स अगर यहाँ पे देखें तो टीम बैटिंग फर्स्ट 8 गेम्स जीती है, टीम बैटिंग सेकंड 2 गेम्स जीती है सिर्फ। फेवर रहा है थोड़ा सा टीम बैटिंग फर्स्ट की तरफ। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर रहा है 183 का। और बात करें पेस वर्सेस स्पिन की, तो पेसर्स का स्ट्राइक रेट रहा है 15.9 का, स्पिनर्स का स्ट्राइक रेट रहा है 20.6 का। पेसर्स को यहाँ पे ज्यादा हेल्प मिलते हुए दिखी है। चलते हैं वेन्यू रिकॉर्ड्स की तरफ, तो इस्लामाबाद के बैटर्स में एलेक्स हेल्स ने 8 इनिंग्स में 313 रन्स करे हैं, क्लोज टू 45 का एवरेज है, तीन फिफ्टीज हैं। फहीम अशरफ ने 17 इनिंग्स में 250 रन्स करे हैं, 22.73 का एवरेज है, एक फिफ्टी आई है। कॉलिन मुनरो ने 4 इनिंग्स में 157 रन्स करे हैं, एवरेज है 52.33 का, जिसमें टू फिफ्टीज भी आई हैं उनकी। बॉलर्स की बात करें तो शादाब खान ने 20 इनिंग्स में 20 विकेट लिए हैं, फहीम अशरफ ने 20 इनिंग्स में 18 विकेट लिए हैं, हसन अली के 16 इनिंग्स में 16 विकेट्स हैं और मोहम्मद वसीम ने 8 इनिंग्स में 6 विकेट्स पिक करे हैं। चलते हैं Peshawar ज़ाल्मी के बैटर्स की तरफ, तो बाबर आजम ने 25 इनिंग्स में 808 रन्स करे हैं, एवरेज रहा है 36.73 का, 6 फिफ्टीज आई हैं इसमें उनकी। मोहम्मद हारिस ने 12 इनिंग्स में 209 रन करे हैं, एवरेज थोड़ा लो है 19 का, जिसमें एक ही 50 आई है। सैम आयूब ने यहाँ पे एक ही मैच खेला है, उसमें 51 रन की एक इनिंग खेली है। Peshawar के बॉलर्स की बात करें तो वहाब रियाज ने काफी मैचेस खेले हैं, 44 इनिंग्स में 51 विकेट्स पिक करे हैं at a strike rate of 19.1। Salman Irshad ने 13 इनिंग्स में 22 विकेट्स पिक करे हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा रहा है 12.8 का। उस्मान कादिर ने भी 10 इनिंग्स में 13 विकेट्स पिक किए हैं at a strike rate of 15.7। अब देख लेते हैं top performers head to head fixtures में, तो सबसे पहले आ जाते हैं बाबर आजम, 16 इनिंग्स में 578 रन्स कर चुके हैं, क्लोज टू 45 का एवरेज है, 550s आई हैं इसमें उनकी। नेक्स्ट है शादाब खान, 14 मैचेस में 15 विकेट्स लिए हैं, बैटिंग से 157 रन्स भी स्कोर करे हैं और बॉलिंग करते हुए स्ट्राइक रेट रहा है 21.2 का। थर्ड इज वहाब रियाज, 18 इनिंग्स में 25 विकेट्स लिए हैं, एक फोर विकेट हॉल भी आया है इसमें उनका और स्ट्राइक रेट रहा है 16.8 का। दोस्तों अब बात कर लेते हैं टॉप पिक्स की, तो सबसे पहले आ जाते हैं इस्लामाबाद यूनाइटेड से Colin Munro, highest run getter हैं अपनी टीम के लिए, 10 इनिंग्स में 294 रन्स बना चुके हैं, दो फिफ्टीज भी आई हैं इसमें उनकी, अटैकिंग बैटर हैं, हेड टू हेड गेम्स जो खेले हैं उसमें इनका स्कोर रहा है 31 और 40 का, अच्छे फॉर्म में है और Peshawar की बॉलिंग अटैक थोड़ी वीक है तो बैटर्स को यहाँ पे अच्छा चांस मिलेगा ही डेफिनेटली। दूसरे टॉप पिक हो जाते हैं एलेक्स हेल्स, अभी तक ज्यादा कुछ खास किया नहीं है, पांच इनिंग्स में 80 रन ही करे हैं। पहले मैच में जो 34 रन्स बनाए थे वो इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है, उसके बाद ज्यादा कुछ रन्स नहीं करे हैं, पर इनकी एक अच्छी इनिंग ड्यू है क्योंकि ये अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं। इनके अगर मैचअप्स देखें Peshawar की बॉलिंग के अगेंस्ट तो वहां भी कोई स्पेसिफिक खतरा नहीं है। मुजीब के अगेंस्ट 54 बॉल्स में दो डिसमिसल्स हैं, वहाब रियाज के अगेंस्ट 26 बॉल्स में डिसमिस नहीं हुए हैं, नीशम के अगेंस्ट भी कोई डिसमिसल नहीं है, उस्मान कादिर के अगेंस्ट भी कोई डिसमिसल नहीं है। Peshawar का बॉलिंग अटैक है भी थोड़ा सा वीक तो उसका भी एडवांटेज ये भरपूर उठा सकते हैं। थर्ड टॉपिक हो जाते हैं शादाब खान, चार नंबर पे बैटिंग कर रहे हैं, चार ओवर्स भी पूरे कर रहे हैं, ऑलराउंड वैल्यू है, अभी तक आठ इनिंग्स में 109 रन बना चुके हैं। स्टार्टिंग के मैचेस में बैटिंग से कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे थे, पर लास्ट के दो गेम्स में इन्होंने 44 और 25 की दो इनिंग्स खेली हैं। बॉलिंग से भी 10 इनिंग्स में 10 विकेट्स पिक करे हैं और हमेशा ही एक सेफ कैप्टेंसी चॉइस भी होते हैं ये। लास्ट टॉपिक हो जाते हैं फहीम अशरफ, बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही कंट्रीब्यूट करते हैं, अच्छे फॉर्म में भी दिख रहे हैं। बॉलिंग करते हुए उतना इंपैक्ट नहीं रहा है, 10 इनिंग्स में सात ही विकेट्स पिक करे हैं, लेकिन बैटिंग से ये काफी कंट्रीब्यूट करते हैं। Last head to head game में भी 26 बॉल्स पे 51 नॉट आउट की एक इनिंग खेली थी इन्होंने। टूर्नामेंट में अभी तक 9 इनिंग्स में 210 रन्स बटोर चुके हैं ये। अब चलते हैं Peshawar ज़ाल्मी की तरफ और सबसे पहले टॉप पिक वहां से हो जाते हैं Saim Ayub, attacking opening batter हैं उनके, अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, अभी तक 10 इनिंग्स में 309 रन बना चुके हैं। लास्ट गेम में जरूर जीरो पे आउट हुए थे, पर उससे पहले के जो तीन गेम्स थे उसमें इनका स्कोर था 58, 74 और 68 का। ये लेग स्पिनर्स को उतना अच्छा नहीं खेलते हैं, बट जैसा कि हमने देखा इस्लामाबाद लास्ट मैच में भी सिर्फ एक ही लेग स्पिनर के साथ गया था जो कि थे शादाब खान। इनको लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, पर लास्ट गेम में भी दो लेग स्पिनर नहीं खिलाए थे इस्लामाबाद ने। वी होप इस गेम में भी ऐसा ही होगा और इनके लिए अच्छे बैटिंग के चांसेस रहेंगे। अगले टॉपिक हो जाते हैं दी एवर कंसिस्टेंट बाबर आजम। अच्छा हेड टू हेड रिकॉर्ड है, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है। टूर्नामेंट में अभी तक नाइन इनिंग्स में 416 रन कर चुके हैं, जिसमें कि चार फिफ्टीज और एक सेंचुरी भी आई है। हमेशा ही एक सेफ कैप्टेंसी चॉइस भी होते हैं ये। थर्ड टॉपिक हो जाते हैं Tom Kohler-Cadmore, second highest run scorer हैं अपनी टीम के लिए, बिहाइंड बाबर आजम। 10 इनिंग्स में 309 रन कर चुके हैं, तीन फिफ्टीज आई हैं जिसमें चार नंबर पे आते हैं। काफी एग्रेसिव बैटर हैं ये और सामने भी कोई थ्रेटनिंग बॉलर्स नहीं है जो इन्हें बहुत परेशान कर सकें, तो यहां पे भी इनके लिए एक अच्छा चांस हो सकता है। बट एक जो देखने वाली बात है वो ये है दोस्तों कि हसन अली के अगेंस्ट इनके 20 बॉल में तीन डिसमिसल्स हैं रन्स भी सिर्फ 14 ही बनाए हैं 20 बॉल्स में। तो अगर आपको लग रहा है कि फिर से इन्हें हसन अली से खतरा हो सकता है तो इनका एक ऑल्टरनेट ऑप्शन है जिमी नीशम, आप उनके साथ भी जा सकते हैं, ऑलराउंड वैल्यू मिलेगी वहां आपको। लास्ट टॉपिक हो जाते हैं इस गेम के the only reliable fast bowler Wahab Riaz. अच्छा वेन्यू रिकॉर्ड है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, गो टू फास्ट बॉलर है ये Peshawar के लिए, नाइन इनिंग्स में नाइन विकेट्स पिक कर चुके हैं टूर्नामेंट में। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं डिफरेंशियल पिक्स की। सबसे पहले डिफरेंशियल पिक हो जाते हैं रहमानुल्लाह गुरबाज। अगर आजम खान खेलते हैं तो वो एक स्ट्रेट पिक हो जाएंगे, बट अगर वो नहीं खेलते हैं तो आप गुरबाज के साथ जा सकते हैं। सात इनिंग्स में 166 रन्स करे हैं इन्होंने। लास्ट गेम में पांच नंबर पे बैटिंग करने आए थे, उसके बावजूद 24 बॉल पे 33 रन्स की इनिंग खेली थी इन्होंने। हमने ये देखा है कि इस्लामाबाद थोड़ा अटैकिंग ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेलता है तो विकेट गिरने के चांसेस रहते हैं, तो अगर ये पांच नंबर पे भी आते हैं तो इन्हें रन स्कोर करने का काफी मौका मिलेगा। दूसरे डिफरेंशियल पिक हो जाते हैं मोहम्मद वसीम। बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ये आपको अच्छी वैल्यू दे सकते हैं, डेथ में भी बॉलिंग करते हैं, पांच इनिंग्स में सात विकेट्स ले चुके हैं अभी तक टूर्नामेंट में, किसी भी गेम में विकेटलेस नहीं गए हैं। तो अब बात कर लेते हैं सेफ कैप्टेंसी पिक्स की। वो इस गेम में हमारे लिए होंगे शादाब खान, बाबर आजम और सैम आयूब। बात करें डिफरेंशियल कैप्टेंसी पिक्स की तो वो इस गेम में हमारे लिए होंगे इस्लामाबाद के दो अटैकिंग बैटर्स कॉलिन मुनरो और एलेक्स हेल्स। तो बेस टीम बना लेते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में भी हम किसी को नहीं ले रहे हैं, आजम खान की अवेलेबिलिटी कंफर्म नहीं है, अगर खेलते हैं तो डेफिनेटली उन्हें हम पिक करते हैं। बैटर सेक्शन में आ जाते हैं Alex Hales, Babar Azam, Colin Munro straight choices. उसके बाद हम Tom Kohler-Cadmore और सैम आयूब के साथ जा रहे हैं। Tom Kohler-Cadmore की बात हम पीछे preview में भी कर चुके हैं। अगर इनके मैचअप्स को देख के आपको लग रहा है कि इन्हें खतरा हो सकता है तो आप एक सेफर ऑप्शन जिमी नीशम के साथ भी जा सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में शादाब खान, फहीम अशरफ स्ट्रेट पिक्स हो जाते हैं। बॉलर सेक्शन में हम सबसे एक्सपीरियंस बॉलर वहाब रियाज के साथ जा रहे हैं अभी। तो आज के preview में इतना ही दोस्तों। ऐसे ही अगर और गेम्स के टिप्स चाहिए, इनसाइट्स चाहिए तो please don't forget to follow and subscribe VUSport. ये फैंटेसी preview आपको हमारे ब्लॉग पे भी मिलेगा, वहां पे भी जाके आप देख सकते हैं ये स्टैट्स और मैचअप्स। Women's Premier League के भी प्रीव्यूज हम कर रहे हैं, उनको भी जरूर जाके देखिए। जल्दी मिलेंगे अब नेक्स्ट गेम के preview के साथ, तब तक good bye and take care.